नमस्कार सभी शिक्षक बंधुओं का जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल राष्ट्रहित में चैनल शिक्षक भर्ती का चैनल Jaiswal Coaching Center पर। दोस्तों हम बात कर रहे हैं संस्कृत शिक्षण विधि की, यानी संस्कृत पेडागॉजी की बात करेंगे और यह पार्ट नंबर दूसरा है दोस्तों, सेकंड पार्ट है और आपके सिलेबस के आधार पर सभी प्रश्न रहने वाले हैं। पूरा कंसेप्ट एकदम बेसिक से बता रहे हैं, इसके बाद आपका प्रैक्टिस क्वेश्चन जो आपके संस्कृत लैंग्वेज में करेंगे। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं पहला पार्ट। और पिछला पार्ट आप लोगों ने नहीं देखा है तो यहाँ पे कार्ड पे एक लिंक मिलेगा, आप लोग पिछला पार्ट यानी पहला पार्ट देख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं दोस्तों। कल हमने आपके शिक्षण विधि के बारे में बताया बहुत सारे, अगर आपने पहला पार्ट देखा है तो आप लोग समझ गए होंगे। और सेकंड पार्ट में आज हम बात करेंगे शिक्षण विधियाँ तीन प्रकार की होती हैं दोस्तों। आपके एग्जाम में पूछा जाता है कभी-कभी कि शिक्षण विधियाँ कितने प्रकार की होती हैं, तो तीन प्रकार की होती हैं। पहला प्रकार है प्राचीन विधि, मौलिक विधि जिसे बोलते हैं, और नवीन विधि, और आपका अर्वाचीन विधि के नाम से भी जाना जाता है। और तीसरा है आपका सबसे प्रमुख नवीनतम विधि। तीन विधियां आपके शिक्षण विधियां में है संस्कृत शिक्षण में। और अगला जो है बात करेंगे प्राचीन विधि, जिसे मौलिक विधि बोलते हैं। वे विधियां जो लॉर्ड मैकाले 1835 के भारत आने से पहले प्रचलित थी, ये प्राचीन विधि है जिसे मौलिक विधि बोलते हैं। और ये विधियां जो है दोस्तों लॉर्ड मैकाले यानी सन 1835 के भारत आने से पहले प्रचलित थी यह विधि। और यह विधि दो प्रकार की है, पहली है पाठशाला विधि, दूसरी है व्याकरण अनुवाद विधि। पाठशाला विधि, इस पद्धति में क्या है, छात्रों को विषय वस्तु स्पष्ट की जाती थी। और जो है आपके पाठशाला विधि में, पाठशाला विधि है जैसे मौखिक विधि, परायण विधि, वाद विवाद विधि, वाद विवाद विधि के बाद प्रश्नोत्तर विधि है, सूत्र विधि है, कथा कथन विधि है, कक्ष कक्षा नायक विधि है, भाषण विधि है, व्याख्या विधि है। तो पाठशाला विधियाँ नौ प्रकार की हैं। ये भी आ सकता है एग्जाम में कि मौखिक विधि, परायण विधि, वाद विवाद विधि या उपरोक्त सभी आपके पाठशाला विधियां हैं। तो ये नौ प्रकार की पाठशाला विधि है, सभी लोग जान लेंगे। और टेलीग्राम में जरूर ज्वाइन करें, सभी ऑल सब्जेक्ट के आपको नोट्स पीडीएफ फाइल दोस्तों वहाँ पे मैं अपलोड करता हूँ, तो टेलीग्राम में जरूर ज्वाइन करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल सकता है, या टेलीग्राम ऐप इंस्टॉल करके वहाँ पर आप सर्च भी कर सकते हैं, Jaiswal Coaching Center आपको मिल जाएगा। बात करेंगे मौखिक विधि की। दोस्तों जो आपके पाठशाला विधि की पहली विधि है आपकी मौखिक विधि, यहाँ से प्रश्न बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो ध्यानपूर्वक सभी कंसेप्ट समझिएगा। मौखिक विधि में मौखिक विधि को व्यक्तिगत विधि भी बोलते हैं।
इस विधि के अंतर्गत छात्र विषय वस्तु को अध्यापक को सुनाएगा और अध्यापक उनके दोषों को दूर करेगा। इस विधि में कंठस्थीकरण पर बल दिया जाता है। बहुत बार पूछा गया कि किस विधि में कंठस्थीकरण पर बल दिया जाता है, तो आपके मौखिक विधि में दिया जाता है। और जो है किस विधि के अंतर्गत जो है छात्र विषय वस्तु को अध्यापक को सुनाते हैं, तो मौखिक विधि पर है, और अध्यापक उनके दोषों को दूर करता है, मौखिक विधि के द्वारा करता है। अगला प्रश्न, अगला है आपका परायण विधि। परायण का वास्तविक अर्थ होता है पाठ करना, और इस विधि के अंतर्गत वैदिक मंत्रों का पाठ कराया जाता है। इसमें रटने पर अधिक बल दिया जाता है। बहुत बार एग्जाम में आ जाए तो परायण विधि में रटने पर अधिक बल दिया जाता है। और परायण विधि का सबसे बड़ा दोष है दोस्तों, अर्थ के अवबोधन पर ध्यान नहीं दिया जाता है। सबसे बड़ा दोष अगर आ जाए परायण विधि का, तो अर्थ का अवबोधन पर यहाँ पे ध्यान नहीं दिया जाता है दोस्तों, और इसमें रटने के अधिक बल दिया जाता है परायण विधि में। अगली जो आपकी विधि है वाद विवाद विधि है। अब इस विधि में क्या होता है, कंठस्थीकरण के साथ साथ अवबोधन पर ध्यान दिया जाता है। क्या है, कंठस्थीकरण के साथ साथ अवबोधन पर भी यहाँ पर ध्यान दिया जाता है, ये नोट कर लीजिएगा। और ये दोष है। और यह विधि करके सीखने पर बल देती है। बहुत बार पूछा गया कि करके सीखने पर बल देती है कौन सी विधि, वाद विवाद विधि है। सूक्ष्म विषय वस्तु को दल बनाकर स्पष्ट किया जाता है वाद विवाद विधि में। इसमें दल शिक्षण को महत्व दिया जाता है, वाद विवाद विधि पर दल शिक्षण को महत्व दिया जाता है। अगली जो आपकी विधि है प्रश्नोत्तर विधि। अब प्रश्नोत्तर विधि में क्या होता है, अध्यापक प्रश्न पूछता है और छात्र उत्तर देते हैं। बहुत बार एग्जाम में दोस्तों पूछा गया है, अध्यापक प्रश्न पूछे हैं और छात्र उत्तर देता है, कौन सी विधि पर है, तो यह प्रश्नोत्तर विधि है। और इस विधि के माध्यम से छात्र की अभिव्यक्ति की क्षमता का विकास होता है। अगली विधि है आपकी सूत्र विधि। सूत्र विधि में क्या है, सूत्र विधि व्याकरण को काम में ली जाती है। जो सूत्र विधि होती है वह व्याकरण के काम में ली जाती है। और सूत्र विधि के अंतर्गत पहले छात्र को नियम बताए जाते हैं, बाद में उदाहरण बताए जाते हैं, अर्थात यह निगमन विधि का दूसरा रूप है। सूक्ष्म विषय को स्पष्ट करने के लिए सूत्र विधि काम में ली जाती है। बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, सूक्ष्म विषय को स्पष्ट करने के लिए आपकी सूत्र विधि काम में लाई जाती है और यह आपके निगमन विधि का दूसरा रूप है सूत्र विधि। हो सके तो नोट्स भी आप लोग दोस्तों बना सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, या आप टेलीग्राम में ज्वाइन कर नोट्स या पीडीएफ फाइल भी प्राप्त कर सकते हैं। अगली जो आपकी विधि है कथानक विधि। कथानक विधि का प्रयोग विषय वस्तु को स्पष्टीकरण तथा रुचि उत्पादन के लिए शिक्षक पाठ के मध्य या अंत में करता है।
कथानक विधि के माध्यम से छात्र में नैतिक विकास होता है। नैतिक विकास किस विधि के छात्र में नैतिक विकास किस विधि के माध्यम से होता है? कथानक विधि के माध्यम से होता है। और विषय वस्तु को रोचक व जिज्ञासा उत्पन्न करने के लिए उपयोगी कौन सी विधि है? आपकी कथानक विधि। कथा कथानक विधि और सब दृश्य सामग्री। विषय वस्तु को रोचक और जिज्ञासा उत्पन्न करने के लिए उपयोगी विधि कथा कथन विधि है, आपकी श्रव्य दृश्य सामग्री है। अगली जो विधि है आपकी है कथानायक विधि। अब कथानायक विधि में जो दोस्तों हैं, अध्यापक की अनुपस्थिति में छात्र कक्षा में अध्यापक की भूमिका निभाता है। बहुत बार पूछा जाता है कि किसी मान लीजिए कक्षा में अध्यापक नहीं है, अध्यापक की अनुपस्थिति में जो है छात्र कक्षा में ही अध्यापक की भूमिका निभाता है, वह कौन सी विधि है? तो कथानायक विधि है। और यह विधि निष्क्रिय विधि है। कौन सी विधि है? निष्क्रिय विधि है। अगली विधि है भाषण विधि। तो भाषण विधि जो है कठिन शब्दों के स्पष्टीकरण के लिए विधि काम में ली जाती है। बहुत बार पूछा जाता है कि कठिन शब्दों के स्पष्टीकरण के लिए कौन सी विधि काम में ली जाती है, तो वह आपकी भाषण विधि है। और यह विधि दोस्तों उच्च माध्यमिक स्तर के लिए उपयोगी है। जो भाषण विधि होती है वह उच्च माध्यमिक स्तर के लिए उपयोगी मानी जाती है। अगला है आपकी व्याख्या विधि। व्याख्या विधि, यह विधि भाषण विधि का रूप है। व्याख्या विधि क्या है? भाषण विधि का रूप है और छात्रों की शंका के समाधान के लिए व्याख्या विधि का प्रयोग किया जाता है। जो छात्रों में शंकाएं होती हैं, बहुत बार पूछा जाता है कि छात्रों की शंका सम, शंकाएं समाधान के लिए कौन सी विधि उपयोग में लाई जाती है, प्रयोग में लाई जाती है, वह आपकी है दोस्तों व्याख्या विधि। और व्याख्या के छह अंग होते हैं। आइए जान लेते हैं कौन कौन से हैं। व्याख्या के छह अंग होते हैं। पहला अंग है पदच्छेद, जिसे संधि विच्छेद बोलते हैं। दूसरा है पदोक्ति यानी पदार्थोक्ति यानी मुहावरे द्वारा जो बताना, दूसरा है। तीसरा है आपका विग्रह है। चौथा है वाक्य योजना। पांचवा है आक्षेप, जिसे प्रेरक प्रसंगों के माध्यम से व्यक्त किया जाता है। और छठवां है आपका समाधान। तो व्याख्या के छह अंग होते हैं। सभी लोग नोट कर लें कि एग्जाम में आता है कि व्याख्या के कितने अंग होते हैं, छह अंग होते हैं। नाम आपकी ये छह हो गए। अगली जो विधि है दोस्तों व्याकरण विधि है। बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है इससे। व्याकरण को भाषा का प्राण तत्व कहते हैं। सभी लोग नोट कर लेंगे। व्याकरण को भाषा का प्राण तत्व कहते हैं। कई बार आ जाता है कि भाषा का प्राण तत्व कहलाता है, तो आपका व्याकरण है। पतंजलि ने व्याकरण को शब्दानुशासन की संज्ञा दी है। शब्दानुशासन की संज्ञा किसने दी है? पतंजलि ने दी है। और इसके अंतर्गत ध्वनि, वर्ण विचार, धातु रूप, शब्द रूप, संधि, समास, कारक आदि चिन्हों को पढ़ाने की विधि है पतंजलि में ही।
और जो दोस्तों दसवीं आपकी जो विधि है वह व्याकरण अनुवाद विधि है और इसके प्रवर्तक रामकृष्ण गोपाल भंडारकर हैं। सभी लोग नोट कर लेंगे, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया दोस्तों कि व्याकरण अनुवाद विधि के प्रवर्तक कौन है, तो रामकृष्ण गोपाल भंडारकर जी हैं। और व्याकरण अनुवाद विधि जो है ज्ञात से अज्ञात की ओर होती है, सभी लोग नोट कर लेंगे। व्याकरण अनुवाद विधि जो आपकी होती है वह ज्ञात से अज्ञात की ओर होती है, सरल से कठिन की ओर होती है, स्थूल से सूक्ष्म की ओर होती है और व्याकरण अनुवाद विधि को भंडारकर विधि भी कहते हैं। और अगला जो है मातृभाषा का दूसरे विषय यानी भाषा में अनुवाद करने के लिए यह विधि काम में लाई जाती है। बहुत बार पूछ लिया जाता है कि व्याकरण अनुवाद विधि जो है मातृभाषा के दूसरे विषय को अनुवाद करने में व्याकरण अनुवाद विधि काम में ली जाती है। अगली हम बात करेंगे दोस्तों नवीन विधि। नवीन विधि में आती है आपकी आवार क्या है, अर्वाच। हाँ देखिए, आइए देख लेते हैं नवीन विधि दोस्तों। अब नवीन विधि में क्या आपका दिया है, अर्वाचीन विधि। अब यहाँ पे अर्वाचीन का मतलब क्या होता है, वे विधियां जो लॉर्ड मैकाले ने 1835 के भारत में आने के बाद प्रचलित थी, ये नवीन विधि है। अभी तक हमने दोस्तों क्या पढ़ रहे थे, लॉर्ड मैकाले के भारत आने के पहले जो थी, पहले कौन सी विधि थी, हम यह विधि आपको पढ़ रहे थे, आपको दिखा रहे हैं ये, जिसे हम प्राचीन पाठशाला विधि बोलते थे। पाठशाला विधि, ये आपके पाठशाला विधियों के हमने प्रकार पढ़े, नौ प्रकार हैं। और जो अभी हम पढ़े प्राचीन विधि जो कि मौलिक विधि जिसे बोलते हैं, और ये प्राचीन विधि जो लॉर्ड मैकाले 1835 भारत आने से पहले प्रचलित थी, और ये दो प्रकार की है, पाठशाला और व्याकरण अनुवाद विधि। लेकिन जो हम यहाँ पे बताने जा रहे हैं आपका नवीन विधि, नवीन विधि जो है आपकी अवाचनीय विधि बोलते हैं, ये विधियाँ जो लॉर्ड मैकाले भारत आने के बाद प्रचलित थी, बाद में प्रचलित हुई हैं। और ये विधियाँ आपके छह प्रकार की हैं। कौन कौन से हैं? पाठ्य पुस्तक विधि, प्रत्यक्ष विधि, विश्लेषणात्मक विधि, हरबटी पंच प्रदीप प्रणाली, मूल्यांकन विधि और संरचनात्मक उपागम विधि। ये छह विधियां हैं और कल की क्लास में हम इन छह विधियों के बारे में बताएंगे और आगे जो शिक्षण विधियां हैं सभी की बात करेंगे कंसेप्ट से। दोस्तों ये कंसेप्ट पूरा होने के बाद, आपका सिलेबस पूरा होने के बाद, जब बेसिक से आप लोग पढ़ लेंगे, इसके बाद हम प्रैक्टिस क्वेश्चन लाएंगे, वो भी आपके संस्कृत भाषा में, संस्कृत लैंग्वेज में लाएंगे। तो परेशान नहीं होना, हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट आपकी तैयारी होगी। और संस्कृत में व्याकरण के बहुत सारे आपके बन जाते हैं, क्योंकि व्याकरण में हिंदी और संस्कृत समानता होती है, सभी लोग समझ जाते हैं। जो भी कन्फ्यूजन रहता है दोस्तों, हमने प्लेलिस्ट में वीडियो अपलोड कर दिया पहले से, तो व्याकरण के लिए भंडार है, यहाँ पर व्याकरण का भंडार मिलेगा, ग्रामर के बहुत सारे प्रश्न, बहुत सारे क्वेश्चन मिलेंगे, जहाँ पर आप बेहतरीन प्रिपरेशन कर सकते हैं, बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। तो दोस्तों अगली क्लास ज़रूर देखें।
और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपके इनबॉक्स में मिलता रहे। दोस्तों हमेशा हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, क्योंकि हंसना ही ज़िंदगी है दोस्तों। जब आप हंसते हैं तो आपका परिवार हंसता है, जब आपका परिवार हंसता है तो समझ लीजिए ये देश हंसता है। और ये ग्रुप है शिक्षा जगत का चैनल है दोस्तों। हम शिक्षकों की बात करते हैं, शिक्षक से रिलेटेड बात करते हैं और माँ सरस्वती माँ सरस्वती माता हमेशा कहती हैं और उनका आशीर्वाद रहता है कि ज्ञान जो है देने से, शेयर करने से बढ़ता है दोस्तों। तो वीडियो को लाइक और शेयर भी करते रहें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी।